दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, Redmi अपना एक तगड़ा smartphone Redmi Note thirteen Pro five G को चाइनीज मार्केट में अभी कुछ दिन पहले ही लॉन्च किया था, ठीक है। और ये फ़ोन लुक में, कैमरा में, सारे चीज़ों में बैलेंस और एकदम तगड़ा फ़ोन है। और इस फ़ोन के India launch date को लेकर के बहुत बड़ा अपडेट बाहर निकल के आ रहा है, जो कि इस वीडियो में आपको बताएंगे। और इस फ़ोन को लेकर के आप अगर सीरियस हैं, इस फ़ोन का इंडिया में इंतज़ार आप कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। इस वीडियो में सारा इन्फॉर्मेशन पूरे डिटेल में देने वाला है और बताएंगे आपको कि ये फ़ोन कितने प्राइस पे इंडिया में मिलने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं पूरे डिटेल में Redmi Note thirteen Pro five G के बारे में। तो ये फ़ोन बैक साइड से दिखने में कुछ इस तरीके का होने वाला है जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और फ़ोन बैक साइड से लुक वाइज एकदम ज़बरदस्त है। बैक साइड का लुक मुझे बहुत तगड़ा लगा है और आप लोगों को भी इस फ़ोन का बैक लुक बहुत बढ़िया ही लगेगा। ये फ़ोन बैक साइड से ग्लोसी ग्लास बैक के साथ आया है और इसमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप है। तीनों ही कैमरा तीन अलग अलग सर्कुलर कटआउट में दिया गया है और एक एल ई डी फ्लैश दिया गया है। और इन हैंड फीलिंग में भी फ़ोन बहुत बढ़िया है। जब आप इस फ़ोन को हाथ में लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्पेशल सा फील होने वाला है। वहीं ये फ़ोन फ्रंट साइड से सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ आया है। साइड का बेजल्स और चिन्ह भी बहुत कम है और फ़ोन फ्रंट साइड से भी लुक वाइज बहुत बढ़िया है। और इस फ़ोन का जो ये फ्रंट लुक है ना, ये OnePlus Nord three five G के जैसा है, जो कि इंडियन मार्केट में कुछ मंथ पहले लॉन्च हुआ था। नो डाउट फ़ोन फ्रंट और बैक दोनों साइड से लुक में बहुत बढ़िया है। वहीं इस फ़ोन के डिस्प्ले का बात करें तो ये फ़ोन सिक्स पॉइंट सेवन इंच के वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन वाले डिस्प्ले के साथ आया है, जो कि ओ एल ई डी डिस्प्ले है और ये सेंटर पंच होल वाला डिस्प्ले है। और इसमें अट्ठारह सौ नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी दिया गया है और इसमें एक सौ बीस हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है और ये उन्नीस सौ बीस हर्ट्ज़ के पी डब्ल्यू एम डिमिंग के भी साथ आता है। तो फ़ोन डिस्प्ले वाइज एकदम ज़बरदस्त है। डिस्प्ले का टच सेंसिटिविटी, स्क्रोलिंग वगैरह तो बहुत अच्छा होगा ही होगा। वीडियो वॉचिंग के मामले में भी फ़ोन बहुत बढ़िया होगा। जब आप कोई भी हाई क्वालिटी का वीडियो प्ले करेंगे तो व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया मिलने वाला है और डिस्प्ले में ये फ़ोन आपको हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड करेगा ही करेगा। वहीं इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है और ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस के प्रोटेक्शन के भी साथ आया है। डिस्प्ले में कोई कसर नहीं छोड़ा गया है, डिस्प्ले एकदम टॉप क्लास का दिया गया है। वहीं इस फ़ोन के प्रोसेसर का बात करें तो ये phone Snapdragon seven S Gen two processor के साथ आया है, जो कि फोर नैनोमीटर फैब्रिकेशन पे बना है, तो बैटरी इफिशियंट भी है। और इसका एंटी टू स्कोर बाहर निकल के आया है जो कि है पाँच लाख से ज़्यादा। तो देखिए इससे क्लियर है कि नॉर्मल सेटिंग्स पे जब आप गेमिंग करेंगे तो गेमिंग अच्छे से होगा, लेकिन जब आप हाई सेटिंग पे गेमिंग करेंगे तो थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है। वैसे ये फ़ोन एक नॉर्मल यूजर के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और आपको बताते चलें कि ये क्वालकॉम का एकदम लेटेस्ट और न्यू प्रोसेसर है।
वहीं ये phone L P D D R four X RAM और U F S two point two storage type के साथ आया है। तो फ़ोन स्टोरेज और रैम टाइप में ठीक ठाक है। कोई भी ऐप को ओपन करेंगे, क्लोज करेंगे या एक ऐप से दूसरे पे स्विच करेंगे तो ये सब चीज़ें स्मूथली और अच्छे से होने वाला है। स्टोरेज और रैम टाइप में फ़ोन ठीक ठाक होने वाला है। वहीं ये फ़ोन दो सौ मेगापिक्सल के मेन कैमरा के साथ आया है, जहां की ओ I S भी दिया गया है और ये सैमसंग के एच पी थ्री सेंसर के साथ आया है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा दिया गया है। सेल्फी में सोलह मेगापिक्सल का इसमें सेल्फी कैमरा दिया गया है। कैमरा वाइज फ़ोन बढ़िया होने वाला है और जो camera setup Redmi Note thirteen Pro plus five G में दिया गया है वही सेटअप इसमें भी दिया गया है। तो जब आप इस फ़ोन से वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे या कोई फ़ोटो क्लिक करेंगे तो क्वालिटी बहुत अच्छा आएगा। जूमिंग के मामले में भी फ़ोन बढ़िया होगा और इसमें ओ I S भी दिया गया है तो स्टेबलाइजेशन भी बहुत बढ़िया मिलने वाला है। और इस फ़ोन के रियर कैमरा से आप four K thirty F P S तक का वीडियो को रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। कैमरा में भी ये फ़ोन आपको सेटिस्फाइड करने वाला है। वहीं इस फ़ोन के बैटरी का बात करें तो ये फ़ोन इक्यावन सौ एम एच के बैटरी के साथ आया है और इसमें सरसठ वाट के फास्ट चार्ज का सपोर्ट भी दिया गया है। तो फ़ोन बैटरी के मामले में भी बढ़िया होने वाला है। वहीं ये phone dual stereo speaker Dolby Atmos के सपोर्ट के भी साथ आया है। तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस में फ़ोन बहुत बढ़िया होने वाला है और इसमें डेडिकेटेड दो स्पीकर ग्रिल भी दिया गया है, एक टॉप साइड पे और एक बॉटम साइड पे। वहीं ये फ़ोन ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू के कनेक्टिविटी के साथ आया है और I P fifty four के रेटिंग के भी साथ आया है और इसमें three point five M M का हेडफोन जैक भी दिया गया है। वहीं इसका thickness seven point nine M M है और इसका वेट एक सौ सत्तासी ग्राम है और इसमें एन एफ सी का भी कनेक्टिविटी दिया गया है। तो दोस्तों यही सब पूरा डिटेल था ये Redmi Note thirteen Pro five G से रिलेटेड जो कि इस वीडियो में बताए हैं। दोस्तों देखिए ये फ़ोन भी सारे चीज़ों में एकदम बैलेंस होने वाला है, बस परफॉर्मेंस में ठीक ठाक होगा। नॉर्मल सेटिंग्स पे गेमिंग करेंगे तो अच्छा होगा, वैसे एक नॉर्मल यूजर के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट होगा। वहीं दोस्तों इस फ़ोन के प्राइस का बात करें तो देखिए ये फ़ोन चाइनीज मार्केट में पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में लॉन्च हुआ है, ठीक है। लेकिन ये फ़ोन जब इंडिया में आएगा तो इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा रहेगा। आप मान के चलिए कि इस फ़ोन का प्राइस इंडियन मार्केट में इक्कीस हज़ार या फिर बाईस हज़ार रहेगा, उससे ज़्यादा प्राइस नहीं जाएगा। और इक्कीस बाईस हज़ार के हिसाब से देखिएगा तो फ़ोन एकदम ज़बरदस्त होने वाला है। वहीं इस फ़ोन के इंडिया लॉन्च का बात करें तो देखिए जो लेटेस्ट अपडेट बाहर निकल के आ रहा है वहाँ पे बताया जा रहा है कि ये फ़ोन इंडियन मार्केट में अक्टूबर लास्ट में लॉन्च हो सकता है, ठीक है। अक्टूबर लास्ट में लॉन्च होने का चांस थोड़ा कम है, लेकिन नवंबर में ये फ़ोन नब्बे परसेंट कन्फर्म है कि लॉन्च हो जाएगा। वैसे दोस्तों जो भी न्यू डिटेल आया था Redmi Note thirteen Pro five G से रिलेटेड वो सारा डिटेल आपको बता दिए। और भी कोई न्यू अपडेट आएगा तो फिर से आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। वैसे thank you so much for watching this video.